Assalamu alaikum welcome to student tube आज के इस लेक्टर में हम बात करेंगे चप्टर नुबर 5 एक्टराइजेशन एक्सिएफ इन स्कॉयर रूट एक्सिसाइज है 5.9 कुछेन है find the HCF of the following polynomials by division method आज इसका कुछेन नुबर 5 करेंगे तो चलिए फिर देखते हैं कुछ नुबर 5 में हमें 3 टर्म्स द और second term यानि के y square plus 3 y plus 2 अंदर लिख देते हैं अब बाहिर की first term और अंदर की first term को हम divide करेंगे यानि y square जब y square से होगा तो cancel तो यह रह जाएगा 1 अब यह 1 होगा बाहिर वाली term से multiply तो यह हो जाएगा y square plus y minus 2 ठीक है तो y square plus y minus 2 यह plus का है minus में यह plus का है minus में यह minus का है तो plus म हो गया तो यह cancel हो गया अब यह plus का है minus का यानि 3 y में से जब 1 y जाएगे तो रह जाएगा 2 y plus का क्योंकि बड़ी value के साथ plus है फिर यहाँ पर plus plus तो यह हो गया plus का 4 तो यहाँ पर हमने comment ले लेना है 2 को तो यह रह जाएगा y plus 2 टू के table में 4 आता है 2 पे तो y plus 2 ठीक है अब आजाएगा y plus 2 और अंदर आएगा y square plus y minus 2 ठीक है तो यहाँ पर y square जब y से होगा तो y 2 से cancel that means कि सिफ y रह जाएगा क्योंकि दो में से 1 का है तो उपर 1 रह गया अब यह y multiply होगा y plus 2 से तो यह हो जाएगा y square plus 2y तो यहाँ पर y square plus 2y प्लस का है तो minus में plus का है तो minus में हो गय यह हो गया cancel अब यहाँ पर यह 2y में से जब 1y जाएगा तो रह जाएगा y minus का और minus का 2 ठीक है तो अब यहाँ पर minus का y है बाहर है y तो यह y से cancel तो रह जाएगा minus का 1 अब यह minus का 1 जब होगा y plus 2 से तो यह हो जाएगा minus का y minus plus minus तो 1 तो minus y minus 2 minus plus में minus plus में तो यह हो गया cancel कु last term ठीक है तो उसको हमने किस से करना है इस से डिवाइट करना है ठीक है तो यहाँ पर y plus 2 बाहिर आएगा और अंदर आएगी third term जो है question में वो है y cube plus 2 y square plus y plus 2 तो y cube जब y से डिवाइट होगा तो यह हो जाएगा y 3 minus 1 यानिके y square तो यहाँ पर आगया y square अब यह y square multiply होगा y plus 2 से तो यह हो जाएगा y cube plus 2 y square तो यहाँ पर y cube plus 2 y square plus का है minus में plus का है minus में तो यह हो गए cancel ठीक है इसके बाद उत्रह plus का y और plus का 2 तो यहाँ पर y y cancel हो गए तो 1 रह गया plus का 1 तो यहाँ पर आगया plus का 1 अब यह 1 y plus 2 से होगा multiply तो रह जाएगा y plus 2 तो y plus 2 plus का है minus में plus का है minus में तो यह होगा cancel कुछ भी नहीं बचा तो जैसा के जो last वाले numbers जो divide होता है वो आता है hcf तो यह हमारा है hcf तो y plus 2 is hcf answer तो यह था हमारा आज का question उमीद करती है आपको अच्छे समझ आया होगा मजीद questions के लिए मेरे चैनल को कर दें subscribe साथ ही अपने classmates and friends से share भी जरूर करें मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए अल्ला हाफिज